हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग physics की इम्पोर्टेंट चैप्टर्स के बारे में बात कर रहे थे। चैप्टर वन टू थ्री हो चुका था आपका, और आगे के चैप्टर्स की हम इम्पोर्टेंट टॉपिक्स और क्वेश्चंस की बात करेंगे। चैप्टर नंबर फोर पे आते हैं। चैप्टर नंबर फोर में आपका सबसे इम्पोर्टेंट होता है मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट, यानी चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण। ये आपका एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है। इससे आपके डेरिवेशन प्लस न्यूमेरिकल दोनों पूछे जाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है आपका बायो सेवर्ट लॉ। ये आपका, ये भी इम्पोर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लॉन्ग में आपका पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एम्पियर सर्किटल लॉ, इसमें भी आपका ये लॉन्ग में आता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट टॉपिक है आपका couple acting on current carrying coil in uniform magnetic field. इसमें ये आपका डेरिवेशन मैंने लिख रखा है, कौन सा है, tau is equals to N I A B, इसकी प्रूविंग, ये डेरिवेशन प्लस न्यूमेरिकल, ये दोनों आपका पूछा जाता है। नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं two parallel current carrying conductor. ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी, इसका भी आपका डेरिवेशन पूछा जाता है और प्लस इसका न्यूमेरिकल पूछा जाता है। तो देखा जाए तो ये चैप्टर जो चैप्टर फोर है आपका, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Magnetic dipole moment, Biot Savart law, Ampere circuital law, couple acting on current carrying coil in uniform magnetic field और two parallel current carrying conductor, ये सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उस दृष्टि से देखा जाए तो आपका चैप्टर फोर लॉन्ग क्वेश्चन के हिसाब से प्लस न्यूमेरिकल के हिसाब से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगले चैप्टर पे चलते हैं हम लोग, चैप्टर नंबर फाइव। इस पे ज़्यादा कुछ नहीं है, इसमें आपको पता होना चाहिए कि डायमैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक और फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस में क्या अंतर होता है। अगर ये पूछा जाए तो आपको लिखना आना चाहिए। एक चीज़ और है कि अगर लॉन्ग क्वेश्चन में आपको कुछ विदाउट डेरिवेशन, जैसे अगर ये पूछ लिया आपसे, तो इसमें डिफरेंसेस, तो ये भी एक लॉन्ग क्वेश्चन बन जाता है कि एक दो तीन, आपको तीन चीज़ों में डिफरेंस बताना है, इस टाइप का कुछ आता है और डेरिवेशन पूछा जाता है बाकी के ऑप्शंस में, तो आप डेरिवेशन वाली चीज़ें ऑप्शन जरूर चूज करिएगा, उसमें आपको फुल मार्क्स रहता है, उसमें मार्क्स कटने के चांस नहीं होते हैं। बाकी जो डिस्क्रिप्टिव टाइप का होता है, लिखने वाला जिसमें ज़्यादा होता है, उसमें मार्क्स थोड़े काट लिए जाते हैं। अगर आप डेरिवेशन करेंगे तो डेरिवेशन में आपको पूरे नंबर मिलते हैं। अगले चैप्टर की तरफ चलते हैं। अगला चैप्टर है आपका चैप्टर नंबर सिक्स। इसमें आपसे पूछा जाता है फैराडेज लॉ।
ये पूछा जाता है, यानी फैराडे का नियम। अगला है सेल्फ इंडक्टेंस, स्वप्रेरकत्व, इससे रिलेटेड जो भी डेरिवेशन है पूछे जाते हैं और प्लस न्यूमेरिकल भी पूछा जाता है। अगला है लेंज लॉ, लेंस का नियम, ये आपसे पूछा जाता है, और म्यूचुअल इंडक्टेंस, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इससे आपसे रिलेटेड न्यूमेरिकल और डेरिवेशन दोनों पूछा जाता है और लॉन्ग में पूछा जाता है, तो ये जरूर से जरूर पढ़ लें। अगले चैप्टर की तरफ चलते हैं, चैप्टर नंबर सात। इसमें आपसे पूछा जाता है root mean square value of current, वर्ग माध्य मूल स्क्वायर वैल्यू ऑफ करंट धारा का पूछा जाता है। इसमें भी आपसे न्यूमेरिकल भी पूछा जाता है और डेरिवेशन भी पूछ लिया जाता है, तो उस दृष्टि से ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और ये तो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, आपको खुद भी पता होगा, रेजोनेंस सर्किट जब क्लास में आपने पढ़ा होगा, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। रेजोनेंस सर्किट आए, इसका मतलब है आपको एलसीआर सर्किट एक्सप्लेन करना है, इससे आपसे न्यूमेरिकल भी पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट है आपका वर्किंग ऑफ ट्रांसफार्मर, ये हमेशा से ही इम्पोर्टेंट रहा है, आपको ऑप्शन में एक ना एक क्वेश्चन ट्रांसफार्मर का जरूर मिल जाता है और ये चैप्टर ही इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट जितने भी टॉपिक आपको बताए जा रहे हैं ये सारे सारे एग्जाम में पूछे गए हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। Average power in AC, wattless currents इसके आगे आपसे पूछ लिया जाता है। इसी में अगर पूछ लिया जाए कि वाटलेस करंट क्या है तो ये समझ जाइएगा एवरेज पावर इन एसी का ही आगे का पोर्शन है जो आपको दिखाना है। और न्यूमेरिकल और डेरिवेशन दोनों चीजें इसमें पूछी जाती हैं, तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जितने भी टॉपिक बताए जा रहे हैं, ये जितने भी ये चैप्टर हैं, ये सभी बोर्ड में सेम हैं। आप चाहे किस भी, किसी भी स्टेट से हो, यूपी से हो, एमपी से हो, राजस्थान से हो, बिहार से हो, सब जगह एक ही है, सारा सिलेबस एक है। तो ये हर क्लास के बच्चों के लिए है, सॉरी हर बोर्ड के बच्चों के लिए है, क्लास ट्वेल्थ के लिए। तो आप जितने भी लोग पूछ रहे हैं कि कौन से बोर्ड के लिए, ये हर बोर्ड के लिए। तो अगले चैप्टर की तरफ चलते हैं हम लोग, चैप्टर नंबर एट पे, प्रॉपर्टीज ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, आपसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की प्रॉपर्टीज पूछ सकते हैं, तो आपको ये तैयार करना है। अगले चैप्टर की तरफ चलते हैं, chapter number nine. Chapter number nine में आपसे पूछा जाएगा refractive index of a prism, और इसके साथ ही आपसे मिनिमम डेविएशन भी पूछ सकते हैं। तो इसको बोलते हैं न्यूनतम विचलन। तो प्रिज्म का न्यूनतम विचलन इसमें आपको प्रूफ करना है, एक ये। और दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है magnifying power of telescope and microscope.
टेलीस्कोप और माइक्रोस्कोप से रिलेटेड मैग्नीफाइंग पावर आपको बतानी है। इससे आपको न्यूमेरिकल और डेरिवेशन दोनों चीज़ें पूछ ली जाती हैं, तो ये भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो आज के लिए बस इतना ही, बाकी के चैप्टर आपको नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे और कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.